तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द अनादर वीडियो अप यूट्यूबर्स लाइफस्टाइल तो आजम बात करने जा रहे है प्रो कबड़ी के स्टार प्लेयर के बारे में जिनों ने अपने डिसिप्लीन, रेडिंग स्कील्स और अपने जोश से महाराष्टर में ही नहीं बलकि पूरे इंडिया में अपना नाम बना दिया है टॉप रेडर में से एक बाने जाते है इनके बारे में जितना कहा जाए उतना कम ही है इनोंने दस साल की उमर से कबड़ी खेलना चुरू किया था और आज वो इस मुकाम पर है तो आप में जो भी इनके फैंस है वो वीडियो को इंडेक्स जरूर देखे और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्प्राइब करना मत भूलिए और अगर आप इंस्टाक्राम पे हो तो प्लीजर मुझे इस्टाक्राम पे फॉलो करना मत भूलना लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है तो इनका बुरा नाम मोनु गोयत है इनका जनम 16 अक्टूमबर 1994 को कुंगार भीवानी हर्याना के एक मिडल क्लास फैमिली में हुआ था वैसे तो इनकी फैमिली में सब खेते बाड़ी करते हैं इनकी उमर फिलाल 2021 के इसाफ से 27 साल है और ये फिलाल देली इंडिया में रहते है पेशे से ये एक एथलेट और प्रो कबड़ी प्लेयर है जो की अपने बुलंद होसले से अपना नाम प्रो कबड़ी में उचा करते जा रहे है वैसे तो इन्हें नायाब सुबेदार मुनु गोयत कहा जाता है और ये इंडियन आर्मी जुनियर कमिशन आफिसर जेसी ओ भी है ये इंडियन नैशनल कबड़ी टीम के प्लेयर रहे चुके है और इन्होंने इंडिया को 2018 इशिया गेंस में ब्रॉंज मेडल जीत कर दिया था इनके अंकल फॉर्मर कबड़ी प्लेयर विजिंदर सिंग की वज़े से मुनु गोयत ने कबड़ी में इंट्रेस लिया और उन्होंने उनके करियर की शुरुआज कबड़ी से की उन्होंने 10 साल की उमर से उनके अंकल से कबड़ी की ट्रेनिंग लिग और वो उनके अंकल से सीखते गए उनके अंकल ने उन्हें अलग-अलग पैतरे सिखा है उसी के बलभूते पे आज वो टॉप रेडर में से एक जाने जाते है इन्होंने इनका कबड़ी में डेबिट 2018 में दुगई कबड़ी मास्टर्स में किया इन्होंने प्रो कबड़ी में इनका डेबिट बेंगाल वारियल्स की ओर से किया जिसमें उन्होंने 13 मैच में 69 पॉइंट स्कोर किये थे तो आप में से कौन को और इनके फैंस है मुझे कमेंट स्रिक्शन में जरूर बताना और मुझे इस्टाग्राम पर फॉलो करना मत भूलना